Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सिंधु घाटी सभ्यता के प्रश्न, जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका पार्ट वन हमने देख लिया है। अभी हम पार्ट टू देखेंगे। इस पार्ट में हम पंद्रह सोलह क्वेश्चन पढ़ेंगे और यहाँ पर ऐसे क्वेश्चंस का हमने कलेक्शन करा है जो कंपटीशन एग्जाम के तौर से महत्वपूर्ण है, इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने काफ़ी डिटेल से इंफॉर्मेशन पढ़ ली है। सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास है, महत्वपूर्ण तथ्य हैं, पतन, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि, सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थल और नगर, इन सब के बारे में हमने अच्छे से पढ़ लिया है। तो चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन और आंसर। तो पहला क्वेश्चन है, हड़प्पा पूर्व और हड़प्पाकालीन स्थल हैं कौन कौन से हैं इनमें से? कालीबंगा और बनावली, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, हड़प्पा एवं चन्हुदड़ो। तो हड़प्पा पूर्व अर्थात हड़प्पा से पहले के और हड़प्पा कालीन कौन से हैं? कालीबंगा एवं बनावली। दूसरा क्वेश्चन है, उत्तर हड़प्पा संस्कृति के काठियावाड़ में स्थित स्थल हैं। तो उत्तर हड़प्पा संस्कृति के काठियावाड़ में स्थित स्थल कौन से हैं? सुत्कागेण्डोर एवं डाबरकोट, रंगपुर एवं रोजड़ी, बनावली और लोथल, कोटदीजी एवं भगतराव। तो इनमें से है रंगपुर एवं रोजड़ी। देखिएगा, पूर्व हड़प्पाकालीन संस्कृति आमरी का क्षेत्र था। तो जो आमरी संस्कृति है ये कहाँ पर थी? पाकिस्तान में। अब देखिए, जो आमरी नामक स्थल है इसकी खोज मजूमदार ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। और यहाँ से प्राग ऐतिहासिक सिंधु पूर्व संस्कृति के और परवर्ती सिंधु सभ्यता के बीच के संक्रमण काल के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो प्राग ऐतिहासिक काल, पूर्व, पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता के और परवर्ती सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आमरी से प्राप्त हुए हैं। और आमरी में महत्वपूर्ण बात यह है कि भाई आमरी के जो लोग बाग थे वो पत्थर के मकान और मिट्टी से बने, मिट्टी की ईंटों से बने हुए मकानों में रहते थे। और आमरी है, यहाँ पर हड़प्पा की सभ्यता शुरू होने से पहले ही बस्तियों की जो किलेबंदी है वह शुरू कर दी गई थी। ठीक है ना।
अब देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, श्रमिक आवास का अस्तित्व प्रकाश में कब आया? तो श्रमिक आवास का अस्तित्व प्रकाश में कहाँ आया? सॉरी, कब नहीं, कहाँ पे, कौन से स्थल में? तो वह है आपका हड़प्पा या फिर कालीबंगा। तो श्रमिक आवास का अस्तित्व प्रकाश में आया था हड़प्पा में। सैंधव सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है? तो सैंधव सभ्यता है, इसको हड़प्पा सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि सैंधव सभ्यता की खोज सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल से हुई थी। निम्नलिखित संस्कृतियों में से जल निकास का उत्तम प्रबंध कहाँ देखने को मिलता है? मिस्र की सभ्यता में, मेसोपोटामिया की सभ्यता में, चीन की सभ्यता में, अर्थात सिंधु सभ्यता में। तो सिंधु सभ्यता में। किलाक्षर लिपि किन लोगों की थी? किलाक्षर लिपि किन लोगों की थी? यूनानी लोगों की या फिर असीरियन लोगों की या फिर आपके मिस्र के लोगों की या फिर चीनी लोगों की। तो जो किलाक्षर लिपि है, किलाक्षर लिपि असीरियन लोगों की थी। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा में प्रमुख अंत्येष्टि प्रथा थी। दाह संस्कार, राख को कलश में रखकर गाड़ना, मृतिका पात्र के साथ सभी शरीर का विस्तारित समाधान, स्थल के लिए स्मारक बनाना। तो हड़प्पा में प्रमुख अंत्येष्टि प्रथा कौन सी थी? मृतिका पात्र के साथ शरीर का विस्तारित समाधान। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के उत्खनन में लगभग कितनी मुहरें प्राप्त हुई हैं? तो सिंधु सभ्यता के उत्खनन में लगभग 2000 मुहरें प्राप्त हुई हैं। हड़प्पा सभ्यता में तोल की इकाई किस संख्या की गुणज है? तो हड़प्पा सभ्यता में तोल की इकाई है वह है किस संख्या की गुणज है? दो और सोलह, पाँच और बारह, केवल एक, केवल सोलह। तो इसमें से होगा दो और सोलह। देखिएगा, सिंधु सभ्यता के किस स्थल से गोदीबाड़े का अस्तित्व मिलता है? तो सिंधु सभ्यता के लोथल से गोदीबाड़े का अस्तित्व मिलता है। पुरोहित आवास और महाविद्यालय भवन का अस्तित्व कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो पुरोहित आवास और महाविद्यालय भवन का अस्तित्व कहाँ से प्राप्त हुआ है? हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो से, कालीबंगा से या फिर लोथल से? तो पुरोहित आवास और महाविद्यालय भवन का अस्तित्व है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। भारत में पूर्व हड़प्पा संस्कृति के चरण देखे जाते हैं। तो भारत में पूर्व हड़प्पा संस्कृति के चरण कौन से स्थल में देखे जाते हैं? कोटदीजी में, लोथल में, कालीबंगा में या फिर रंगपुर में? तो आपका आंसर आएगा इसमें कालीबंगा।
अगला क्वेश्चन है, मुंडीगक नामक हड़प्पीय स्थल कहाँ है? तो मुंडीगक नामक हड़प्पीय जो स्थल है वह अफगानिस्तान में है। सूती कपड़े का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा से, मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से या फिर कोटदीजी से? तो सूती कपड़े का अवशेष है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। लगभग कितने लिपि चिन्ह सिंधु सभ्यता के अवशेषों से प्राप्त हुए हैं? तो सिंधु लिपि है, सिंधु जो लिपि है उससे कितने चिन्ह मिले हैं? वो है आपके लगभग 250 से 400। ठीक है। फारस की मुहर प्राप्त हुई है लोथल से, कालीबंगा से, मोहनजोदड़ो से या फिर बनावली से? तो फारस की मुहर लोथल से प्राप्त हुई है। हड़प्पा संस्कृति का वह कौन सा पुरास्थल है जहाँ दुर्ग तथा नीचे नगर दोनों अलग अलग प्राचीरों से घिरे हुए हैं? हड़प्पा, कालीबंगा या फिर रोपड़? तो कालीबंगा, कालीबंगा है वह ऐसा स्थल है जिसके जो दुर्ग हैं और जो नगर हैं वो क्या हैं, अलग अलग प्राचीरों से घिरे हुए हैं। तो दो टीले होते थे, आपको मैंने पहले भी नगर निर्माण योजना में पढ़ाया हुआ है। दो टीले कौन से होते थे? एक एक को ऊपरी टीला या फिर नीचे का टीला कहा जाता था, या फिर पूर्वी टीला या फिर पश्चिमी टीला भी कहा जाता था, और दोनों दुर्ग और नगर में बंटे हुए थे। तो जो कालीबंगा है ये ऐसा स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का जिसके दोनों टीले अलग अलग प्राचीरों से घिरे हुए थे। ठीक है, तो और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको यदि नगर निर्माण के बारे में देखनी हो तो पहले वाले वीडियोस को देखिएगा, हमने बहुत ही अच्छे से डिटेल से वहाँ पे समझाया हुआ है। और इस वीडियो में हमने सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनके बारे में पढ़ा। आगे हम पार्ट थर्ड बना रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता के प्रश्न और उत्तरों के बारे में, तो आप कंटिन्यूस देखिएगा और हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोज और भी मिल सके। धन्यवाद।